भारत में 5000 किलो मीटर की दूरी तक मार करने वारी न्यूकलियर बैलेस्टिक मिसाइल अग्मी 5 का सफल परिक्षिन किया इस मिसाइल के सफल परिक्षिन के साथ ही पूरा पाकिस्तान और चीन भी अभारती मिसाइलों के जद में आ गया है इस पर कई विशेशग्यों ने खुशी जाहिर की और इसे भारत के लिए गर्फ की बात बताया रिटार्ड लेफ्टिनेंट जर्नल अनिल भट ने कहा कि मिशन दिव्यास्तर भारत के लिए गर्फ का पल है देश में विक्सेत अगनी फाइफ मिसाइल के साथ MIRV तकनीक से सुनिष्टित होगा कि एक ही मिसाइल में कई वारहेट तैनात किये जा सकते हैं इस परशिक्षन के बाद भारत भी उन्चनिंदा देशों में हो गया है जिनके पास MIRV तकनीक है साथ ही आपको बता देश मिसाइल में जो सेंसर और एविनियोनिक्स लगे हैं वो भी भारत में ही बने हैं और भारत की तकनीक की जंदा का सबूत है It is a moment of pride that India today has launched Mission Divastra The first flight of the indigenously developed Agni 5 missile along with the MIRV that is a multiple, independent, targetable re-entry vehicle technology This will ensure that a single missile can deploy multiple warheads and with this test India has joined a select group of countries which have the technology of MIRVs Also, the system which has indigenous sensors and avionics is a proof of India's technological ability My special congratulations to all our DRDO scientists who have achieved this and shown India's technological prowess